The stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and lead up. भारत की आजादी का संघर्ष कितना लंबा और कश्टदायक रहा है, ये आज आजाद भारत के 75 साल के बाद भी बुलाई नहीं बोले। गुलामी के खिलाफ बिगुल बजाने वालों में हर्यान भी सबसे आगे रहें और घोर यातनाओं और अमानदी अध्याचारों के फुक्त होगे। इतिहास के पन्ने पलट कर देखें तो पता चलता है कि दिल्ली के नजदीक होने की वजए से अंग्रेजों का आवा गमन राष्टिय राजमाग से लगा रहता था। और हर्याना खेत खलिहान से भरपूर होने की वजए से सम्रद्ध प्रदेश होते हुए अंग्रेजों की नज़रों में लगान वसूली का केंदर बिंदु रहता था। साथ ही अंग्रेजों का मिल्टरी स्टेशन अंबाला था और जिसकी वजए से अंग्रेजी सेना का दबदबा हर्याना पर रहता था। अंबाला कंटोन मेंट 1843 में करनाल के बाद बनाये था। 1803 में जब मराठु की पराजय के बाद दौलत राव सींधिया और अंग्रेजों के बीच सिर्ची अर्जन गाव की संधी हुई तो यमुना के उत्तर पश्चिमी हर्याना पर अंग्रेजों का दुशार था। अंग्रेजों का वहवाहर और नीतियां भारतियों के लिए हितकारी नहीं थी। इस कारण लोगों के दिलों में असंतोश ने जन्दिया। 22 मई 1835 को दिल्ली में एक चोकाने वाली घटना घटी। एक नवाब शम्शुदीन ने अपने एक विश्वास पत्र मेव करीम खान के साथ मिलकर दिल्ली के सर्वोच प्रशाशक विल्यम फ्रिजर की हत्या कर दिया। लेकिन बाद में इन दोनों को अंग्रेजों ने फांसी की सजा दे दी। इस शहादत ने हरियाना पर बहुत गहरा प्रभाव डाना और फिरंग्यों के प्रती लोगों के मन में घ्रणा और रोश बढ़ दिया। दिन प्रति दिन कम्पनी का अत्याचार भारतियों पर बढ़ता ही जा रहा था। कज़ा करना होगा एनेक्सेशेट अज्यों भुष्ट सौर्व। 1856 के अंतिम दिनों में कम्पनी सरकार ने भारतियों सैनिकों को गाएं और सूर की चर्वी से बने कार्तूसों का इस्तिमाल करने के आदेश थी। जब दमदम डीपो के भारतियों सैनिकों को इस बात का पता चला तो उनमें विद्रोप भड़त उठा। अंग्रेज अपनी इस हरकत से हिंदू और मुसल्मान दोनों ही के धर्म पर चोट कर रहे थे। यह सूचना देश में जंगल की आग के तरह फैल गई। आठ अप्रेल के दिन सिपाही मंगल पांडे ने चर्पी से बने कार्तुस को चलाने से इनकार कर दिया। और बैरकपुर में माप भरती के चर्णों में अपने प्राणों की आहुती दे दी। मंगल पांडे की इस शहादत ने सेनिकों के दिल में बदले की आग भरती। उन तिनों अंबाला अंग्रेजी सेना का मुख्या ले था। एक बड़ी चावनी के साथ साथ बंदूग प्रशिक्षण के निफे था। मंगल पांडे की शहादत का असर यहां भी दिख रहा था। और अंग्रेजी अफसरों के विरोध स्वरूप यहां चावनी में आगजनी की घजनाएं आम बात थी। अंग्रेजों में इन सबसे आतंक का माहूर देएं। विद्रों की सूचना मिलते ही अंबाला में साथवी और पांचवी रेजिमेंट ने भी विद्रों कर दिया और माल खाने में रखे हतियारों पर कबजा कर लिया। हलाकि अंबाला चावनी में नए कार्तुसों को लेकर मार्च 1857 से ही आगजनी की छुट-पुट गटनाएं शुरू हो चुकी थी। इनी धिनों करांतिकारियों ने पानीपत में मजी स्टेट की हत्या कर दी और समालखा पर कबजा कर लिया था। नौल्था जल्दारी के 16 जाट बहुले गाओं ने राजसव यानि के लगान देने से मना कर दे भालसी और कुराना जल्दारी के 19 गाओं ने भी विद्रो कर दे पानीपत के धार्मिक स्कूलों से खुले आम अंग्रेजी सल्तनत के खिलाफ बगावत का प्रचार किया जा रहा था। हिसार में देश भक्तों ने अंग्रेजों के अत्याचार से दुखी होकर जिलाधीश वेडर बन की खुले आम हत्या कर दे जिसका बदला लेते हुए अंग्रेजों ने रोहुनात गाओं को पूरी तरह नश्ट ले। मंगाली, जमालपूर, हाजिमपूर, ओधा, छत्रिया, खारिया, भाठल और अलिपूर में मालिकाना हक खत्म करके सारी जमीन जब्द कर दे और लोगों को रोड रोलर के नीचे पुछलवा जेए। आज भी इस सड़क को लाल सड़क की नाम से जाना जाता है। हांसी के लाला हुकम चंजैन और मिर्जा मुनीर बेग ने देश भक्तों की अगुवाई की। उन्हें भी अंग्रेजों ने सैक्डों दूसरे क्रांतिकारियों की तरहां हांसी पर लटकवा दी। रहतक में भी क्रांति की आग फैल चुकी थी। क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों की सांपला चोकी पर हमला कर दिया। और मेहम, मदीना, मांडोठी के कस्टम बंगलों को आग लगा दी। क्रांतिकारियों ने खर्खोदा में अंग्रेजी फोल से भैंकर लडाई लगी। इस लडाई में 25 से ज्यादा क्रांतिकारी मारे गए। रोहोतक में जनरल निकलसन ने क्रांतिकारियों पर हमला बोल दिया। और शहर की बारूद प्रेक्ट्री में आग लगा दी। जिसके कारण 500 क्रांतिकारी मारे गए। कचहरी के पास पेड़ों पर सैक्ड़ों लोगों की लाशी लगी। और शहर में चारों करब लाशी ही लाशी विख्री। ऐसे कितने ही खौफनाक मनजर पूरे हरियाना में देखे गए अठारे सो स्टामन की प्रांतिकारी। अब तक हरियाना का गुड़गावा और पूरा मेवात अंग्रेजों के खिलाब खड़ा हो चुका था। रिवाडी के मजिस्टेट कैलिफोर्ड की सोहना में हत्या करती है। मेवात के गाउं महुन, रूप्रका, बेरोटा, रिवासन वगहसेडा ने अंग्रेजों से जमकर लोहा लिया। इस लड़ाई में 150 से ज्यादा ख्रांतिकारी माहें। पंचनका, गेहपुर, मालपुर, चिल्ली, उतावर कोट मुगल आदी आसपास के गाउं में 3500 मेवों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोग शुरू कर दिया। जिसमें 400 से भी जादा लोगों को अंग्रेजों ने मौत के खाट उतार दिये। कुछ गाउं के तो नामों निशान तक मिटा दिये। रिवाडी के राव किशन गोपाल और राव तुलाराम नसीब पूर के निकट अंग्रेजों से भीड़े। जिसमें राव किशन गोपाल शहीद है। दिल्ली से सटे बल्लबकड के राजा नाहर सिंग ने बगावत करते हुए दिल्ली पर बहादुर्शाह का कबजा करवाने में सैनिक, रसद और हर तरह से मदद की। अंग्रेजों ने राजा की सारी संपती जब्द कर ले और चांदनी चोक में फांसी पर लड़ा दिया। मैं हिंदुस्तानी नवाबों और राजाओं को टाइट लेश पर रखना चाहता हूँ। जजजर के नवाब अब्दुल्ड रह्मान खान और फरुख नगर के शाशक एहमद अली को भी क्रांतिकारियों की सहेता करने के आरोप में चांदनी चोक में फांसी पर चठा दिया। और उनकी जायदाद जब्द कर दिया। दिल्ली के विद्रोह की सूचना गुर्गाओं पहुँची। उन्होंने जिले के खजाने से साथ लाख चौरासी हजार रुपे लूट ली। कैदियों को जेल से आजाद करते हैं। यह सारी घटनाएं इतनी तेजी से हुई कि अंग्रेजी अफसर समझ ही नहीं पाए। ऐसा होते ही गुडगाओं का केलेक्टर पलवल से होते हुए मतुरा भार्खरा। 17 मई 1857 को तीसरी लाइट इंफेंट्री के 300 देश भक्त सैने दिल्ली से गुडगाओं की तरफ बढ़े। आसपास के गाओं के किसान, कारीगर और जन्मानत इन क्राम्थियों के साथ हुए। हर्याना वासियों का इतना सतत प्रयास, अंग्रेजों की बड़ी और प्रशिक्षित सेना और हथियारों के सामने ज्यादा दिन टिक नहीं पाए। और भारी जजबे के बावजुद कुछ कम्यों की वजए से नाकाम होना शुरू हो। अंग्रेजों ने दिसंबर 1857 तक वापिस कब्जे जमाना शुरू कर दिया। अकेले हर्याणा से 24,000 से ज़ादा लोगों को 1857 से 1869 के विद्रोप में भाग लेने के लिए फांसी पर लटकाया गया था। और 200 से ज़ादा क्रांतिकारियों को काले पानी की सजा दे गई जो कभी वापिस नहीं आ सके। सियासी नजरिये से 1857 की क्रांति भले ही विफल रही हो। लेकिन देश वासियों में भड़की विद्रोप की ये चिंगारी आगे चलकर आजादी के संगर्ष में आग बनने वाली थी। जो अंग्रेजी सल्तनत के ताज को खाक में मिलाकर भारत की आजादी का राज्यभशे करने वाली थी। बेशक इतनी कुर्बानी के बाद भी जीत अंग्रेजों की ही हुई हो। प्रन्तु इस चिंगारी में आगे चलकर देश की गुलामी को जलाने वाले अंगारों का काम। 1858 में महरानी विक्टोरिया ने भारत का शाषन इस इंडिया कंपनी के हाथों से लेकर सीधा ब्रिटिश सरकार के हाथों में दे दिया। फिर भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। अंग्रेजों के खिलाफ लोगों में असंतोश बढ़ता जगा गया। और लोगों में एक नई चेतना जगाई। गुलामी की जन्जीरों को तोड आजादी की फिजाओं में खुल कर सांस लेने की चेतना और इसका उदय सबसे पहले सामाजिक सुधार आंदोलन के रूप में सारे हर्याना में फैलने लगा। गुरुकुलों में चात्रों में स्वाधीनता की भावना कूट कूट कर भरी गए। सनातन धर्म सभावी इस दिशा में अभिसर्वी। इसार में लाला लाजबत्राय ने स्वतंत्रता की चेतना जगाने में बढ़ चड़ कर भाग दिया। जगराओं के कस्वे में जनवे लाला लाजबत्राय ने अपना राजनेतिक और समाजिक जीवन हिसार से शुरू किया था। वो हर्याना में आर्या समाज के स्तंब था। पूल से चंदूलाल आदे थे। अंग्रेश सरकार को जेतावली देते हैं कि उनके हर जल्म का जवाब दिया जाएगा और जवाब देंगे हम। 1914 से 1918 तक चले प्रथम विश्वयुद्ध के दोरान हर्याना के सभी वर्गों, जातियों वधर्मों से हाजारों लोगों ने फौज में भरती होकर वीरता से लड़ाई लड़ी। हर्याना वासियों ने आर्थिक रूप से भी अंग्रेजों की मदद की अगर विश्वयुद्ध समात होने पर अंग्रेजी सरकार ने बदले में भारत को प्रोलेट एक्ट जिसका नाम लोगों ने रखा काला गानून। 30 मार्च 1919 का दिन भिरोध का दिन घोशित किया गया जिसको बाद में बदलकर 6 अप्रेल कर दिया देश भगतों ने अंतराष्टे स्तर पर गदर आंदोलन शुरू कर दिया अंबाला निवासी कासी राम गदर आंदोलन के प्रसिद्ध नेता रहे जिनको अंग्रेजों ने 27 नवंबर 1915 को मासी पर लटका दे रोलेट एक्ट के विरोध में अंग्रेजी सरकार की पाबंदी के बावजूद बहात्मा गांधी दिल्ली हरियाना पंजाब की स्थीति का जाजा लेने आने वाले थे तब उन्हें 10 अप्रेल 1919 के दिन पलवल स्टेशन पर गिरफतार कर वापिस बंबई बेज दिया गया ये गांधी जी की स्वतंत्रता आंदोलन में पहली गिरफतारी थी ब्रिटिश सरकार की इस कार्यवाही की देश भर में भरपूर खिलाफत हुई अनेक हिंसक घटनाएं भी हड़ताले हुई जुलूस निकाले गए वैशाखी के दिन अंग्रेजी सरकार के खिलाफ बगावत भत्रती हरियाना का भी लहु खोल गया बहादुरगड में रेल की पट्लियां उखाड़ दी गए जगह जगह टेलीग्राफ की तारें काटी गए जिसके कारण अंग्रेजी सरकार ने गुडगां गोहतक सोनिपत और करनाल को उग्र शित्र भोषित्र है इस जारिम सरकार को मेरा एक ही जवाब है और एक ही ऐलान है असयोग आंदुलन महात्मा गांदी के शर्ण अगस्त उनिस सो बीस में गांधी जी ने ऐस सहयोग आंदुलन की घोशना कर दिये और वे अगस्त उनिस सो बीस को रो तक आए और वहाँ जन सबह में उन्होंने ऐस सहयोग आंदुलन का नारा बुलंद हर्याना के नेता भी स्वदेशी के प्रचार और विदेशी माल के बहिसकार आंदुलन को सफल बनाने के लिए जुट गए बाइस अक्तूबर उनिस सो बीस को भीवानी में पहली बार अंबाला डिविजनल कॉन्फरेंस हुई अंबाला के लाला मुरली धर इसके कि नवंबर उनिस सो बीस के शुरू में रोहतक में जिलासतर की कॉन्फरेंस हुई जिसमें 15,000 लोगों ने भाग लिया था लाला लाजपत राय और स्वामी सत्यदेव भी इस कॉन्फरेंस में शामिल हुई जिससे असयोग की आंधी पेज हो लिए अंबाला के लाला मुरल के शाम लाल ने अपनी वकालत छोड़ी गोकुल पंत और नैंसुक दास ने भी अपने अपने मैडल और सेर्टिपिकेट स्लोट आ दे पंडित ने कि राम शर्मा ने सिर्षा भिवानी और विसार जाकर लोगों को कॉन्सिल चुनाव का बहिशकार करने की अपेड़ी लाला असहयोग आंदुलन के दोरान सकूलों में चर्खा कातने का परश्रिक्षन दिया जाने लगा स्वदेशी परचार के लिए रोहतक और बेरी में बुनाई कार खाने लगाए गए रोहतक में एक सवरज आश्रम खोला गया मार्च 1921 में गांधी जी ने अन्य नेताओं के साथ हारियाना का दोरा किया इस दोरे में उन्होंने लोगों को चर्खा कातने और विदेशी वस्तों के बहिसकार का संदेश दिया अगर ऐसा हो गया तो समझ लो हमने आर्थिक जंग जीत ली तीन फरवरी 1928 को साइमन कमिशन भारत आया जिसमें किसी भी भारतिये को शामिल नहीं किये जाने पर देश में जगर जगह इस कमिशन का विरोध किया जाने लगा इस विरोध में हरियान भी शामिल हुए प्रदर्शन कारियों पर भ्यंकर लाठी चास किया लाठीयों से हुए इस घातक प्रहार में लाला लाजपत रायजी खायल हो गए और 17 नवंबर 1928 को शहीद हो गए उनकी इस शहादत ने जन मानस में अंग्रेजी सरकार के खलाफ नफरत को और बढ़ा दिया जिस से विधरो और तेजी से बढ़ा दिया देशभक्त एक तरफ जहां सत्या गरह कर रहे थे वहीं कुछ क्रांतिकारी देशभक्त बमों का भी निर्मान कर रहे थे प्रसिध वैद लेख राम ने रहोतक में गुप्त बास कर प्रसिध लेखक और प्रांतिकारी यशपाल के साथ मिलकर बमों का निर्मान किया 1929 में भिवानी में नौजमान भारत सभा की स्थाफ ना की देए 6 अप्रेल 1930 को गांधी जी ने नमक बना कर कानून तोड़ा अरियाना के रहोतक और भिवानी के साथ साथ हिसार में चोहदरी साहिब राम, राव मंगली राम वैद आदी ने नमक बना की और बाद में उसकी निला में की गई बहादुरगड में भी नमक बना कर गांधी चोग पर इसकी निला में के गई जहां पुर्सों के साथ महिलाओने भी जगहें जगहें नमक बना कर कानून तोड़ा अंबाला की श्रीमती कमला देवी अंबालवी, रोतक और भीवाने की श्रीमती कस्तूरी देवी, धनवंती देवी, नन्ही देवी, दुर्गा देवी, लक्षमी देवी, धापा देवी और मोहनी देवी ने स्वाधिंता संग्राम में महतोपुर्ण भूमी का निभाई और कितनी ही बार इसी मिशन में वो जेल भी देगा। 23 मार्च 1931 को सरदार भगत सिंग, राजगुरु और सुखदेव को फांते हैं। सारे हिंदुस्तान में क्रोध की लहर दोड़ गई और हर्याना में भी लोगों का गुस्सा फूप पड़ा। विरोध स्वरूप जुलूस निकाले गई, जिनमें युवाओं ने बढ़ चड़ कर हिसा लिया। साथ ही आजादी के जोशी ले गीत काये। 1932 में अंग्रेजी सरकार कम्यूनल अबोर्ड ले आए। जिसमें दलितों को अपना अलग-अलग प्रतिनीधी चुलने का अधिकार दे लगे। उदेश्य था भातियों में हूपा। देखा हमारा चाल का चामतकार, धिवाइट एंड रूल। इन दिनों गांधी जी यर्वदा जेल में थे। उन्होंने आमरण अंशन शुरू कर दिया और इस अवार्ड को रद करवाने में सफल रही। पूना पेक्ट 1932 के बाद गांधी जी के आववान पर हर्याना में भी दलितो द्वार आंधुलन टेज हो गया। जजर में गांधी हरीजन आश्रम की स्थापना होई। रोतक में एक प्रिती भोज का आयोजन किया गया। जिसमें सब ने एक साथ मिलकर भोजन किया। 1937 में आम चुनाव से पहले पंडित नहरू ने सारे हर्याना का चुनावी दोरा किया। उन्हें सुनने के लिए लोग दूर-दूर के गांव से चल कर आए। हर्याना में कॉंग्रेस, यूनियनिस्ट पार्टी और हिंदू महासभा मुख्य प्रतिध्वन्वी थी। कुल 22 सीटों में से 12 सीटे यूनियनिस्ट पार्टी को मिली। और चोधरी छोटु राम और टीका राम मंत्री बनी। और वहीं 1949 में दूसरा विश्व यूद शेलिया। ब्रिटिश शरकार ने भारतियों को बिना बताएं। बिना विश्वास में लिये ही घोशना कर दी कि भारत ब्रिटेन के साथ है। इसके विरोध में कांग्रेस की प्रांतिय सरकारों ने इस्तीफे देने शुरू कर दिये। और इसी के साथ व्यक्तिकत सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत बुरी है। सारे भारत में युद्ध विरोधी नारे लगने तक है। और सेकड़ों लोगों ने गिरफ्तार लिया दे। सरकार के इस दमन्चक्र से लोगों में असंतोश फैल गया। उन्होंने पुलों, पुलिस चोकियों, दाक घरों और अन्य सरकारी संपती को नुपसान पहुचाया। रेल की पठलियां उखाड दी, पूरे हर्याना में आंदोलन हुए, आंदोलनकारियों ने गिरफ्तारियां दी। दूसरे विश्व युद्ध के दोरान नेता जी सुभाष चंदर बोस ने आजाद हिंद फौज की स्थापना के जिसमें तीन हजार से जादा हर्यानमियों ने भाग लिया। बात जुलाई, 1943 को बर्मा की धर्ती से नेता जी ने दिल्ली चलो की दाढ़ लगाई। नेता जी ने वीर योधाउं से कहा कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दोगा। भारत की आजादी के लिए लड़ी गई इस लड़ाई में तिन सो पचास के लगबग हर्यानमी शहीद है। मेजर सुरज भान, कैप्टन सुक भान, लेफटिनेंट करनल राम सरूप, कैप्टन कमल सिंग, महताब सिंग और मेजर खजान सिंग जैसे हर्यानमी सूर में इस फौज में थे। अंतते, अंग्रेजी सेना में शुरू में भरती हुए इन रणबाकरों ने, बाद में आजाद हिंद फोज में शामिल होकर भारत की अजादी के सपने को साकार करने के प्रियास में अपना योगदा राश्टिय स्तर पर पाकिस्तान की मांग को लेकर मुस्लिम समुदाय में सांपरदाइस्ता की भावना को भड़काया जा रहा था, लेकिन मुस्लिम बाहुले प्रांथ पंजाब में उन्हें ज्यादा सफलतान नहीं मिले वाव, हिंदू और मुस्लिम ड़रोई एक साथ, डिवाइड और रूल की कुमारी यह नहीं थी, अब और साथा दिन नहीं च सरकार बनाए, राश्टी इस्तर पर अंत्रिम सरकार की स्थापना हुए और समयधानिक सभा का गठन हुए, और इस सभा में इस क्षित्र के 12 सदश्य बनाए गए जिन में यश्वंत राव, मास्टर नंदलाल, ठाकुर्दास भारगव और चौधरी रणबीर सिंग किया गया। आगस्त 1947 का वो इतिहासिक दिन आ ही गया, जब सारा विश्व सो रहा था और भारत आजाद हुआ। यो दुरभागय की बात है। उसी समय देश विभाजित होकर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के नाम के दो टुकुड़ों में बढ़ गया। इसी पर किसी ने कहा है कि बहार आती है कब चमन तकसीम होते हैं। बाहर आती है पर कब चमन तकसीम होते हैं बाहर इस शर्च पर आये कि चमन तकसीम हो पहले। खुदा जाने यकिन दानेश्वरों का फार्मूला था कि हम आजाद हो पीछे और वतन तकसीम हो पहले। शायद ये उसी विभाजन का असर था उसी बटवारे का असर था कि देश बे दंगे हुए कतले आम हुए विपत्ती के इन शणों में पाकिस्तान से जो हिंदू लोग हर्याना में आये उने सरकार और हर्यानवियों ने हर संभव मदद दी इस तरह हर्यानवासियों ने देश की आजादी के संखर्ष में अपनी आन, बान और श्चान की रक्षा करने के लिए कितनी है मुसीबतें सही और अपने प्राणों की आहुते नमो नमो है मातर भूमी शहितों को सो सो परणा